इलेक्ट्रिकल और सोलर प्लांट की वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल वाले नोटिफिकेशन को कर लीजिए ऑन, जिससे हमारी जो भी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। दोस्तों, आज हम एक practical करने वाले हैं जिसमें हम जानने वाले हैं कि जो 100 वाट का बल्ब होता है जो कि 220 AC पर चलता है, क्या वह 220 DC पर भी चलेगा। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले लेना होगा चार डायोड, जिससे हमें bridge rectifier बनाना पड़ेगा जो AC को DC में कन्वर्ट करेगा। तो ये जो डायोड हैं वो हमने इस सर्किट से निकाल लिए हैं, यहाँ पर लगे हुए थे तो वो डायोड हमने निकाल लिए हैं। अब हमें क्या करना है, जो डायोड होता है वो देखिए जो सफ़ेद पट्टी होती है उसमें वो हमारा नेगेटिव साइड होता है, और जो ब्लैक ब्लैक होता है उस साइड ब्लैक प्लेन ब्लैक होता है वो पॉजिटिव होता है। तो हमें डायोड को जो bridge rectifier बनाने के लिए क्या करना होगा, जो हमारे नेगेटिव साइड हैं, जो सफ़ेद सफ़ेद पट्टी है जिस साइड, उस साइड को हम दो डायोड को एक साथ कनेक्ट कर लेंगे, दोनों के साइड उसी साइड को कनेक्ट करना होगा, जो नेगेटिव नेगेटिव पोर्शन है उसको कनेक्ट करना होगा। तो देखिए हमने यहाँ पर सोल्डर कर लिया है दोनों को, तो ये नेगेटिव साइड वाले कनेक्ट हो गए हैं। अब दो डायोड हैं, उसको हमें क्या करना होगा, जो पॉजिटिव जो ब्लैक ब्लैक पोर्शन है उसका साइड है उसको कनेक्ट करना होगा। तो देखिए हम उसको भी कनेक्ट कर लेते हैं इसी प्रकार से, और इसको भी सोल्डर कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर सोल्डर अच्छे से कर लेना होगा जिससे ये लूज़ ना रहे, क्योंकि हमें हंड्रेड वाट का बल्ब इससे चलाना है। तो देखिए यहाँ पर हमारे जो पॉजिटिव कनेक्ट हो गए हैं। अब हमें क्या करना होगा, इन चारों डायोड को एक इसको स्क्वायर टाइप का बनाना होगा। तो उससे क्या होगा, ये हमारा bridge rectifier बन के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर हमें सभी जगह सोल्डर कर लेना होगा अच्छे से, तो ये हमारा जो bridge rectifier है वो बन के तैयार हो जाएगा। तो देखिए हमने सोल्डर कर लिया है, और अब हमें क्या करना होगा, इनमें आउटपुट सप्लाई को देना होगा, इनपुट सप्लाई को देना होगा। तो जो इनपुट सप्लाई दी जाती है तो वो हम बता दें, इनपुट सप्लाई देने के लिए जहाँ पर अपोजिट हो, जिस पॉइंट पर एक नेगेटिव डायोड जुड़ा होगा और एक पॉजिटिव आपस में जुड़े होंगे, वहाँ पर हमें न्यूट्रल फेस की सप्लाई को देना होता है। तो ऐसे पॉइंट हमारे पास दो होंगे, तो एक पर हमें न्यूट्रल की सप्लाई देनी होगी, एक जगह फेस देना होगा। तो देखिए हमने एक जगह न्यूट्रल फेस को कनेक्ट कर दिया है और दूसरी जगह न्यूट्रल को कनेक्ट कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर जो अपोजिट डायोड जुड़े थे वहाँ पर हमने न्यूट्रल फेस की सप्लाई को दे दिया है। अब हमारे पास दो पॉइंट बचे हैं, तो वहाँ पर हमें पॉजिटिव नेगेटिव सप्लाई को देना होता है, ये हमारी डीसी आउटपुट होगी। तो जहाँ पर हमारा ब्लैक ब्लैक रहेगा पोर्शन जो पॉजिटिव होता है डायोड का, जहाँ पर दोनों कनेक्ट हो रहे हैं वहाँ पर हमें नेगेटिव सप्लाई देनी होगी, नेगेटिव निकलेगा वहाँ से। और जहाँ जहाँ पर जो सफ़ेद पट्टी थी वहाँ पर हमें जो नेगेटिव पॉइंट था, लेकिन वहाँ पर अब पॉजिटिव सप्लाई हमें मिलेगी bridge rectifier बनने के बाद। ये कैसे होता है हम आपको इसके लिए अगले वीडियो में डिटेल में बताएंगे। तो देखिए जो कनेक्शन है, यहाँ पर हमने जो पॉजिटिव डायोड है यहाँ पर पॉजिटिव सप्लाई दे दी है, जो नेगेटिव नेगेटिव पॉइंट थे, और उसके सामने हमने नेगेटिव सप्लाई दी है जो वहाँ पर ब्लैक ब्लैक था।
और ये जो अपोजिट अपोजिट जो डायोड लगे थे वहाँ पर हमने न्यूट्रल फेस की सप्लाई को दे दिया है। तो चलिए अब हम इसको करते हैं चेक कि हमारी जो आउटपुट सप्लाई है वो प्रॉपर निकल रही है या नहीं। तो देखिए हमने लाइन से कनेक्ट कर दिया है, एसी की सप्लाई को दे दिया है। तो सबसे पहले हम मल्टीमीटर में चेक करेंगे एसी को। तो एसी पर हमने सेलेक्ट कर लिया है, तो एसी को हमें सेलेक्ट करना होगा कि कितना एसी आ रहा है। तो देखिए जो एसी वोल्टेज है वो 254 वोल्ट आ रहा है। अब हमें डीसी चेक करना होगा आउटपुट में इसके डायोड के कि डीसी कितना आ रहा है। तो देखिए डीसी जो वोल्ट है वो 229 वोल्ट डीसी आ रहा है। तो अब हमें इसको यूज़ करना होगा बल्ब को। बल्ब को चालू करके देखेंगे कि कितने जो बल्ब है वो हमारा जलता है या नहीं। तो देखिए हमने होल्डर में बल्ब को लगा लिया है और अब हम करते हैं स्विच को ऑन। तो देखिए स्विच को ऑन करने के बाद जो बल्ब है वो सही से जल रहा है। जिस प्रकार से यह एसी पर चलता था उसी प्रकार से यह डीसी पर भी चल रहा है। तो देखिए दोस्तों, कैसा लगा आपको हमारा वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और अगर आप इसी प्रकार की और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हम कोई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही।